गाइस यहाँ पर देख रहे हो ना, मैं आज का मेकअप लुक में मैं ये green eye makeup look दिखाने वाली हूँ। ओके, ये वीडियो शॉर्ट्स पे स्टाइलिंग इससे पहले देखे होंगे आप लोग, बट ये आई मेकअप लुक अपलोड करने में बहुत देर हो गया, फिर भी मुझे अपलोड करना ही था तो आज अपलोड कर दूंगी। ओके गाइस, यहाँ पर देख रहे हो ना, मैं सिंपल सा ग्रीन कलर साड़ी को ऑफ वाइट ब्लाउज ले ली। ओके, और मैचिंग इयर रिंग्स पहन ली और ऑफ वाइट जो वॉच है मेरे पास वो भी। चलिए गाइस, हम कभी भी मेकअप करने से पहले स्किन केयर बहुत कंपलसरी कंपलसरी है, याद रख लीजिए। ओके, चलिए मैं फेस वॉश कर ली, टोनर मॉइस्चराइज़र अप्लाई करे बाद में यहाँ पर जो है मैं प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ फेस पे, अच्छे से अप्लाई करके स्प्रेड करी। उसके बाद जो है हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन ले ली मैं, आप लोग चाहे तो जो भी चाहे तो वो ले लीजिए। ओके, यहाँ पर अच्छे से डॉट डॉट करके फेस पे, नेक पे, अच्छे से आईलिड पे अप्लाई करके मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ। कभी भी ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करने से पहले वाटर में डिप कर दीजिए और जो है वो वाटर जो है निचोड़ दीजिए, उसके बाद ब्लेंड कर लीजिए। ओके, चलिए थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है ये जो है ब्लेंडिंग का, बस ब्लेंड तो ज़रूर करना है। ओके, चलिए अब जो है मैं कंसीलर ले रही हूँ गाइस, आई लिड पे अप्लाई करी और जो है अंडर आइज के पास अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ पर जो है कंसीलर लैक्मे का ली थी। ओके, चलिए अभी अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड करी। उसके बाद जो है लूज़ पाउडर ले ली गाइस, मैं यहाँ पर हुडा ब्यूटी का लूज़ पाउडर है ये, लूज़ पाउडर लेके अच्छे से सेट करूँगी मैं फेस पे, नेक पे अच्छे से सेट कर दी मैं। उसके बाद जो है गाइस मैं आईब्रोज फिल कर रही हूँ। यहाँ पर जो है आईब्रोज फिल करने के लिए मैं आईब्रो पेंसिल ले ली, आईब्रो पेंसिल लेकर आईब्रोज फिल कर दी गाइस मैं। ओके, उसके बाद जो है आई शेडो पैलेट में से कोरल सा शेड ले ली मैं, देख रहे हो ना यहाँ पर शेड लेके उसके बाद जो है क्रीज बिल्ड कर रही हूँ। यहाँ पर देख लीजिए मैं क्रीज बिल्ड कर रही हूँ, इससे थोड़ा सा टैप करके एक्स्ट्रा जो प्रोडक्ट है उसको रिमूव कर दी। उसके बाद अच्छे से क्रीज अच्छे से बिल्ड करके अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ मैं क्रीज पे। ओके गाइस, स्मूथ फिनिशिंग के लिए ब्लेंडिंग बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद जो है स्मोकी आई शेडो पैलेट में से ब्लैक कलर आई शेडो ले रही हूँ गाइस। यहाँ पर देख रहे हो ना, ब्लैक कलर आई शेडो लेकर मैं आउटर वी पे अप्लाई कर दूँगी। यहाँ पर देख रहे हो ना, आउटर वी पे अप्लाई करके अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी गाइस। ओके, यहाँ पर मैं ब्लैक आई शेडो ले रही हूँ, इसलिए बहुत कम अमाउंट में लूँगी क्योंकि ज़्यादा लेंगे तो बहुत ही ख़राब लगेगा। ओके, थोड़ा थोड़ा लेकर मैं ब्लेंड कर दूँगी। यहाँ पर देख लीजिए मैं आउटर we पे शेप दे रही हूँ। यहाँ पर अगर से आप लोग इस तरह शेप देना चाहते तो अगर से आप लोग चाहे तो टेप भी लगा लीजिए। ओके, मैं फ्लैट ब्रश से इसी ब्रश से मैं क्या कर रही हूँ, शेप दे दे रही हूँ। उसके बाद जो है ब्लेंड करूँगी। अभी भी और ब्लेंड करना ज़रूरी है गाइस। ओके, उसके बाद गाइस मैं ग्रीन कलर आई शेडो लेकर मैं पूरे लिड पे अप्लाई कर दी। देख रहे हो ना आप लोग, लिड पे अप्लाई करके ब्लेंड कर दी। उसके बाद जो है ग्लिटरी आई शेडो ले ली ग्रीन कलर का, ऑफ लिड पे अप्लाई करी मैं, क्योंकि आउटर वी पे मैं तकरीबन ब्लैक आई शेडो से ब्लेंड करी। उसके बाद जो है स्मोकी इफेक्ट दे दी मैं। ओके गाइस, अब ग्लिटर भी अप्लाई करी। उसके बाद जो है मैं काजल अप्लाई कर दूंगी। यहाँ पर मैं जो है लैक्मे काजल अप्लाई करी। ओके गाइस, अब जो है मैं काजल अप्लाई कर दी। उसके बाद जो है आईलाइनर ले ली। आईलाइनर लेके आईलाइनर ड्रा कर रही हूँ। मैं विंग्स ड्रा करूँगी गाइस, क्योंकि मुझे थोड़ा सा स्टाइलिश लुक देना था, थोड़ा सा मॉडर्न लुक देना था। विंग्स ज़्यादातर जितना विंग्स रहेंगे उतना मॉडर्न दिखेगा। ओके, ये मेरी ओपिनियन है, इसलिए मैं ज़्यादा भी हाई नहीं रखूँगी, विंग्स मीडियम रखूँगी। ओके, साड़ी पहन रही हूँ और थोड़ा सा मॉडर्न टच दे रही हूँ तो थोड़ा सा विंग भी ड्रॉ करी मैं। ओके, देख रहे हो ना, धीरे धीरे करके आईलाइनर ड्रा करना चाहिए अगर से आप लोग बिगनर्स हो तो। ओके, अगर से आप बिगनर्स नहीं है तो परफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। ओके, धीरे धीरे लाइन ड्रा करके पूरे आईलाइनर अप्लाई करें। यहाँ पर जो है मैं फॉक्सी लुक देने के लिए इनर कॉर्नर पे भी मैं आईलाइनर से ड्रा करी गाइस। ओके, उसके बाद जो है मैं मस्कारा अप्लाई करी। ओके, इधर तो डन हो गया, दूसरी आई भी डन कर दी मैं, देख रहे हो ना इस तरह है। उसके बाद जो है मैं कंटूरिंग करूँगी गाइस फेस को। ओके, यहाँ पर देख लीजिए मेरा जो शेड है मैं वो लेकर मैं फेस को कंटूरिंग कर रही हूँ, चीक बोन्स के पास, ज्वालाइन के पास और फोरहेड के पास, नोज़, ये सब कंटूरिंग करूँगी, क्योंकि हम जो है फाउंडेशन, कंसीलर ये सब यूज़ करने से हमारा जो नेचुरल शेड्स है वो दिखाई नहीं देता गाइस। ओके, उसके बाद जो है हम कंटूरिंग करने से हमारा फेस को जो है एक डायमेंशनल शेप मिलेगा। उसके बाद जो है हमारा फेस जो है सीजर लगेगा गाइस। ओके, मैं कंटूरिंग लगाई, थोड़ा सा ब्लेंड भी कर दूंगी। ओके, अभी हाईलाइटर से हाईलाइटर अप्लाई कर रही हूँ गाइस। ओके, नोज़ ब्रिज पे हाईलाइटर अप्लाई करी और मुझे लगा कंटूरिंग थोड़ा सा ब्लेंड करना चाहिए, प्रोडक्ट दिखाई दे रहा, इसलिए मैं क्या करी फिर ब्रश लेके फिर से कंटूरिंग कर रही हूँ। ओके गाइस, अब जो है हाईलाइटर लेके नोज़ ब्रिज पे अप्लाई करूँगी और ब्राउ बोन के पास अप्लाई करूँगी हाईलाइटर और लिप्स के पास अप्लाई करूँगी। देख रहे हो ना, ब्राउ बोन के पास भी अप्लाई कर दी मैं हाइलाइटर लेके। ये जो है स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर प्लस ब्लश है, दो भी मिक्स है। ओके, और फोरहेड पे भी थोड़ा सा हाईलाइट कर दी मैं। इसमें एक ब्लश भी है, पिंक कलर जो था वो ब्लश था, वो लेकर ब्लश अप्लाई करी मैं यहाँ पर, देख रहे हो ना। ओके, मैं थोड़ा सा ब्लश अप्लाई करती हूँ, थोड़ा ज़्यादा हुए जैसा दिखा, उसके बाद मैं ब्लेंड कर दूँगी। ओके गाइस, यहाँ पर जो है मैं ब्राउन कलर का लिपस्टिक ले ली, देख रहे हो ना, यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा हो गए तो मैं थोड़ा सा पाउडर लेके, लूज़ पाउडर लेके सेट कर दी। ओके, उसके बाद जो है मैं ब्राउन कलर शेड ले ली, बट मुझे लिप्स का जो कलर है मुझे समझ में नहीं आया तो न्यूड लिपस्टिक लेके फिर से उसके ऊपर अप्लाई करी। तो ये लिपस्टिक का इस तरह दिख रहा, बहुत ही अच्छा है। ओके, क्योंकि मुझे लिप्स को जो है न्यूट्रल रखना था। और उसके बाद जो है मैं साड़ी पहन ली, देख रहे हो ना, ये था ये लुक। उसके बाद मैं ज्वेलरी पहनी, मैं इयररिंग्स भी ग्रीन पहनी और जो है हेयर स्टाइल हाई पोनी पे थोड़ा सा इस तरह जूड़ा की तरह बनाई। तो ओवरऑल लुक ये है गाइस। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। Okay guys, bye.